हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ एस डी एल और आप देख रहे हैं S D L spoken English. अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे यह होगा कि जब भी मेरा वीडियो अपलोड होगा तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो आप मेरे साथ शुरू से अंत तक बने रहे। मैं आप लोगों के लिए सिर्फ एक टॉपिक लाया हुए है, मैनर। इसके बिना आप शुद्ध शुद्ध इंग्लिश नहीं बोल सकते हैं। मैंने फर्स्ट वीडियो में बता, इससे पिछले वाले वीडियो में आप लोगों को मैं बता दिए थे कि ग्रेटिंग के बारे में। आज मैं बात करूंगा वे है मैनर। मैनर किसे कहते हैं? मैनर्स तो हम आते हैं, मेरा मतलब शिष्टाचार। शिष्टाचार किसे कहते हो? तो शिष्टाचार उसे कहते हैं जो हमारे गेस्ट और किसी अपने से बड़े व्यक्ति को हम या छोटे को किसी इज्जत के साथ हम बात पेश आते हैं, उसे हम शिष्टाचार कहते हैं। आप शिष्टाचार कितने होते हैं कि कैसे हम उसे एक्सप्लेन करें, इसके बारे में आज डिटेल से बताऊंगा। तो आप मेरे साथ शुरू से लास्ट तक बने रहें। तो फर्स्ट पॉइंट यही है कि to show your good manners keep in mind, to show in good manner keep in mind. इसका मतलब यह हुआ कि अच्छे शिष्टा का शिष्टाचार को दिखाने के लिए निम्नलिखित बातों का बेहद रखें, बेहद रखें। यानी अच्छे शिष्टाचार के लिए कुछ निम्नलिखित बात को ध्यान में रखना वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। उसमें से पहला बात यह है कि अगर आप किसी से कुछ मांग रहे हो तो आप क्या बोलेंगे। मान लीजिए आप किसी व्यक्ति से कुछ मांग रहे हैं, उस वक्त आप क्या बोलेंगे? तो आप इंग्लिश में क्या बोलेंगे? हिंदी में तो आप बोल सकते हैं कृपया मुझे ये दीजिए। आप उसे इंग्लिश में किस तरीका से बोलेंगे? तो आप उसे इंग्लिश में प्लीज या काइंडली जैसे वर्ड्स का प्रयोग करिएगा। क्या चीज? प्लीज या काइंडली जैसे वर्ड्स का प्रयोग करना बिल्कुल ही ना भूलिएगा। अगर आप प्लीज या काइंडली जैसे शब्द का प्रयोग नहीं कीजिएगा तो वे समझ जाएंगे कि ये इंग्लिश में असभ्य है। आपको सभ्य होना है तो आप प्लीज, प्लीज या काइंडली जैसा शब्द का ही प्रयोग करें। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, please give me your pen. कितना अच्छा लगता है सुनने में, please give me your pen. अगर आप इस तरीका से बोलते हैं तो आप आपके सामने वाले व्यक्ति को इम्प्रेस कर सकते हैं और वे व्यक्ति आपकी बात से इम्प्रेस हो जाएंगे। तो आप प्लीज और काइंडली ऐसे शब्द का प्रयोग करना बिल्कुल ही न भूलें। अब दूसरा पॉइंट यह है कि अब दूसरा पॉइंट यह है कि मान लीजिए आपको कुछ दिया गया या आप या आपकी किसी से बात को, किसी बात को महत्व दिया गया तो आप क्या कहेंगे? मान लीजिए आप किसी की बात को महत्व दिया गया तो उस समय आप क्या कहेंगे? तो थैंक्स या थैंक यू कहना मत भूलिए। थैंक्स या थैंक यू कह सकते हैं हम। मान लीजिए किसी को हम पेन दिए तो व्यक्ति हमें बोलेंगे थैंक्स. उसी तरह आप किसी को थैंक्स या थैंक यू कहना बिल्कुल ही न भूलें। अब तीसरा पॉइंट एंड थर्ड पॉइंट यह है कि अब बात करते हैं हम थर्ड पॉइंट। अगर आपको कोई थैंक्स या थैंक यू कहे तो आप क्या कहेंगे? तो आप यह कहेंगे कि वेलकम या मेंशन नॉट या माय प्लेजर या इट्स ओके या ऑल राइट आदि कहेंगे। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, सही से सुनिए। वेलकम या मेंशन नॉट या माय प्लेजर या इट्स ओके या ऑल राइट आदि कहेंगे। ये सभी चीज आप बोल सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति आपको कहे थैंक्स या थैंक यू तो आप इस पॉइंट का को बोलना बिल्कुल ही न भूलें। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल न। तो आप मेरे साथ शुरू से लास्ट तक बने रहिए। अब फोर पॉइंट्स के बारे में जानते हैं। फोर्थ पॉइंट यह है कि जब आप किसी से फोन पर बात कर रहे हो तो आप क्या कहेंगे? आप जब किसी से फोन पर बात कर रहे हो तो आप क्या कहेंगे? और कोई बात या वर्ड्स आप सुन नहीं पाए तो कुछ इस तरह कहिएगा। मान लीजिए आप किसी से फोन पर बात करें, अगर उसका बात वर्ड्स आप सही से सुन नहीं पाए तो उस समय आप क्या बोलिएगा? तो सुनिए, उस समय आप यह बोलिएगा, फर्स्ट पॉइंट है कि आई बिग योर पार्डन या आई एम सॉरी या I I don't get it. फिर से रिवाइज करते हैं, आप मेरे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। आई बिग योर पार्डन या आई एम सॉरी या I don't I don't get it, don't don't get it.
या एक्सक्यूज मी, क्या बोलिएगा, या एक्सक्यूज मी भी कह सकते हैं। मान लीजिए आप कहीं जगह पर जा रहे हैं, रास्ता पे लान, तो उस समय आपको किसी से कुछ पूछना तो कहें या साइड होने के लिए आप एक्सक्यूज मी का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब आते हैं 5.5 पे। किसी बड़े रास्ता, किसी बड़े रास्ता देते वक्त, किसी बड़े को, मतलब कि अपने से बड़े को अगर रास्ता देते वक्त क्या कहेंगे। मान लीजिए कोई महिला है या बुजुर्ग है जो आपसे बड़े में है, उस समय आप उन्हें क्या चीज बोलिएगा, तो उससे रास्ता देते वक्त क्या कहिएगा, तो, तो आप क्या कहिएगा, तो आप उस समय यह बोल सकते हैं आफ्टर यू। इसका अर्थ यह होता है कि, तो इसका अर्थ यह होता है कि पहले आप फिर मैं, यानी पहले आप जाइए उसके बाद फिर मैं आता हूँ। पॉइंट सिक्स पर आते हैं। अगर कोई आपसे पूछे, पॉइंट सिक्स पर आता हूँ, अगर कोई आपसे पूछे हाउ आर यू, तो आप क्या कहिएगा, हाउ आर यू, तो आप यह कहिएगा I am fine, I am fine. तब आपका भी तो फर्ज बनता है उससे पूछें से आप कैसे हैं, तो उस समय आप बोल सकते हैं कि व्हाट अबाउट यू, उससे पूछेगा, वो आपसे पूछेंगे हाउ आर यू, तो आप कहिए आई एम फाइन, क्या कहिए आई एम फाइन। और उसके बाद आपका भी तो फर्ज बनता है उससे कुछ पूछना है, तो आप पूछ सकते हैं व्हाट अबाउट यू या ग्रेट, क्या पूछेगा, या ग्रेट यू टेल, क्या पूछेगा, ग्रेट, ग्रेट यू टेल या फाइन एंड यू, इस तरीका से भी आप उससे पूछ सकते हैं। पॉइंट सेवन पाते हैं। अगर आप किसी की बात को बीच में ही रोककर अपनी बात को कहना चाहे तो कुछ इस तरह कहिए, कुछ इस तरह कहिए। फ्रेंड्स, अगर आप किसी की बात को बीच में ही रोककर अपनी बात को रखना चाहते हैं तो कुछ आप इस तरह कहिए जिससे आपके सामने वाले व्यक्ति को किसी तरह का बुरा इफेक्ट न पड़े। Sorry, sorry to interrupt you, क्या बोलिएगा, फर्स्ट पॉइंट यह बोलिएगा सॉरी टू इंटरप्ट यू, या आप सॉरी टू इंटरवेन भी बोल सकते हैं।
या तो आप सॉरी टू इंटरप्ट यू भी बोल सकते हैं या सॉरी टू इंटर वैन भी बोल सकते हैं, इंटरवेन भी बोल सकते हैं। और जब ये व्यक्ति आप पर ध्यान दे तभी अपनी बात को रखिए। ओके गाइस, अगर आप लोगों का मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूले। इससे क्या हुआ कि जब भी मेरा वीडियो लेक्चर का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक तो पहुंचेगा। ओके गाइस, बाय बाय। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो अपना फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना बिल्कुल ही ना भूले। Okay friends, bye bye.